अस्सलाम वालेकुम जी। So in this lesson we are going to learn about the healing brush tool and the spot healing brush tool. तो अगर हम Healing Brush Tool की बात करें तो यहाँ पे आपको कोई भी अगर स्पॉट हील करना है, फॉर एग्जांपल इन पिक्सल्स को आप रिमूव करना चाहते हैं, इसको हील करना चाहते हैं, इसको ठीक करना चाहते हैं, तो उसके लिए आपको इसी इमेज के अंदर से कुछ सैम्पल्स रिक्वायर्ड होंगे। अभी तक हम जो प्रीवियस टूल्स इस्तेमाल कर रहे थे उसमें हम पहले पिक्सल्स की सिलेक्शन करते थे और उसके बाद उसको मूव करते थे एक नई लोकेशन के ऊपर, आ, लेकिन यहाँ पे इस टूल का इस्तेमाल थोड़ा सा डिफरेंट है। अगर मैं अपने कीबोर्ड से ऑल्ट को प्रेस करूँ तो आपको जो कर्सर है वो थोड़ा सा डिफरेंट नज़र आएगा, ठीक है। तो एक्चुअली ये हमसे कह रहा है कि आप कोई सैंपल पिक करें ताकि मैं उस सैंपल को इस्तेमाल करते हुए एक नई जगह पे उन उन सैंपल्स को प्लेस करूँ, ठीक है। तो मैं यहाँ से ऑल्ट प्रेस कर रहा हूँ और सैंपल पे क्लिक करता हूँ। इसके बाद आप देखें, मैं अगर इस माउस को यहाँ पे लेके आता हूँ तो ये आपको कुछ पिक्सल्स नज़र आएंगे इस सर्कल के अंदर। इसका मतलब है कि इसने जो सैंपल यहाँ से लिया था वो अब आपके साथ साथ है, ठीक है। तो अगर मैं उस सैंपल को यहाँ पे सिर्फ एक क्लिक करूँ तो आप ऊपर थोड़ा सा देख सकते हैं कि आपको एक प्लस का एक सिंबल नज़र आएगा, ठीक है। इसका मतलब है कि इस वक्त आप जो यहाँ पे पिक्सल्स को कॉपी कर रहे हैं वो किस जगह से पिक्सल्स कॉपी किए जा रहे हैं, ठीक है। जहाँ पे आपको प्लस का सिंबल मूव करता हुआ नज़र आ रहा है वहाँ से सैंपल उठाया जा रहा है और इस नई लोकेशन पे उसको प्लेस किया जा रहा है, ठीक है। तो आप यहाँ पे एक और चीज़ भी देख सकते हैं कि जैसे जैसे इस माउस को मैं मूव करता हूँ वैसे वैसे वो प्लस का सिंबल मूव होता है, और अगर मैं इसको यहाँ पे लेके आता हूँ तो वो सैंपल ऊपर से लेना शुरू कर देगा, और ऐसे ही अगर मैं ऊपर मूव करता जाऊँगा तो वो ऊपर ही मूव करता जाएगा सेम डिस्टेंस के साथ। तो अगर मैं यहाँ पे आता हूँ तो इस वक्त वो सैंपल ले रहा है जो ऊपर एक वाइट रीजन है, ठीक है। आपको कुछ वाइट पिक्सल्स नज़र आएंगे, तो ये सैंपल उसने वहाँ से ले लिया, ठीक है। तो यहाँ से आप देख सकते हैं कि ये किस तरह से सैंपल ले रहा है और उसको हील करने की कोशिश कर रहा है, ठीक है। अगर मैं दोबारा यहाँ पे क्लिक करता हूँ एक दफ़ा रिलीज़ करके तो ये दोबारा उसी जगह पे चला जाएगा जहाँ से मैंने सैंपल लिया था, ठीक है। तो हम इसको भी हील कर लेते हैं।
और अगर मैं दोबारा यहाँ पे आके दोबारा से क्लिक करूँ तो ये दोबारा उसी लोकेशन पे जाके सैंपल लेना शुरू कर देगा जहाँ से मैंने फ़र्स्ट टाइम सैंपल लिया था। ठीक है, तो यहाँ पे ऐसे बहुत सारे स्पॉट्स हैं जो सेम सैंपल से हील किए जा सकते हैं, तो आपको बार बार सैंपल नहीं लेना पड़ेगा। So this is how you can make use of the healing brush tool. लेकिन जो ज़्यादा रिकमेंडेड है, सजेस्टेड है, वो ये है कि आप जिन पिक्सल्स को हील करने जा रहे हैं, जिन पिक्सल्स को ठीक करने जा रहे हैं, कोशिश करें कि उनके करीब से सैंपल लें और उसके बाद उसको हील करें। ठीक है जी, जैसे हम इन पिक्सल्स को ठीक करने जा रहे हैं तो कोशिश करें इसके करीब से सैंपल लें, इसको ठीक करने जा रहे हैं कोशिश करें इसके करीब से सैंपल लें और उसके बाद उसको हील करें, क्योंकि हर जगह पे पिक्चर के जो लाइट्स हैं, जो पिक्सल्स हैं, उनकी ब्राइटनेस, उनकी डार्कनेस, उनका टेम्परेचर थोड़ा सा डिफरेंट होता है। तो बेहतर रिजल्ट्स लेने के लिए कोशिश करें कि जो सैंपल है वो पिक्सल्स के करीब से ही होने चाहिए। ठीक है, so this is how you can make use of the healing brush tool. एक चीज़ बड़ी इंपॉर्टेंट है जो कि आप लोग बाकी टूल्स के अंदर भी इस्तेमाल कर सकते हैं, जैसा कि कंटेंट अवेयर टूल था, पैच टूल था। ठीक है, तो Healing Brush Tool के लिए भी आप उसी चीज़ को इस्तेमाल कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैं लेयर्स में जा रहा हूँ और लेयर्स में जाके मैं एक नई लेयर जनरेट करता हूँ और उसके बाद मैं अपने कुछ पिक्सल्स को हील करता हूँ। जैसा कि मैं यहाँ से सैंपल ले रहा हूँ और मैं इसको यहाँ से हील करता हूँ जी, यहाँ से सैंपल ले रहा हूँ, इसको हील करता हूँ। ठीक है, यहाँ से सैंपल लेके इसको हील करता हूँ। तो नई लेयर के ऊपर फ़ायदा ये है कि जो ओरिजिनल हमारे पास इमेज है ये चेंजिंग्स उसके अंदर नहीं कर रहा, बल्कि जो हमने नई लेयर जनरेट की थी ये चेंजिंग्स उसके अंदर हो रही हैं। तो फॉर एग्जांपल हम इन चेंजिंग्स को रिमूव करना चाहते हैं, हमें ये चेंजिंग्स पसंद नहीं हैं, तो हम यहाँ से सिंपल रेजर टूल लेके इसको रिमूव कर सकते हैं और दोबारा से फॉर एग्जांपल ये देखें हमने इसको फिक्स किया था, अब दोबारा से इसको फिक्स कर सकते हैं। तो आपकी जो चेंजिंग्स हैं वो परमानेंटली इस इमेज के ऊपर नहीं होंगी, बल्कि आप जो भी पिक्सल्स को रिप्लेस कर रहे हैं, उसको मूव कर रहे हैं, उसको हील कर रहे हैं, तो वो आपकी एक नई लेयर पे वो सारा कुछ हो रहा है, ताकि आप उसको कभी भी रिमूव कर सकते हैं और उसको फिक्स कर सकते हैं। ठीक है, in the future as well. So ये वाला जो मेथड है इसको हम नॉन डिस्ट्रक्टिव मेथड कहते हैं, और जो हम प्रैक्टिस पहले इस्तेमाल कर रहे थे उसको हम डिस्ट्रक्टिव प्रैक्टिस का नाम देते हैं। बिल्कुल ऐसे ही हमने ये दोनों मेथड्स अपनी सिलेक्शन के अंदर भी देखे थे। ठीक है, जब हम लेयर मास्क का इस्तेमाल कर रहे थे तो हमेशा कोशिश किया करें कि नॉन डिस्ट्रक्टिव मेथड्स को इस्तेमाल करें जब आप अपनी फ़ोटोज़ को एडिट करें। तो अपनी फ़ोटोज़ को एडिट करने के लिए, हील करने के लिए आपने एक नई लेयर तो जनरेट कर ली, लेकिन कोशिश करें कि ऊपर जो सैंपल है यहाँ पे आपकी ऑल लेयर्स वाली सिलेक्शन सेलेक्टेड हो, ठीक है। उसके बाद फिर ये इसको कंसिडर करेगा कि मैंने इसके पिक्सल्स को हील करना है, राइट। तो जब भी आप नई लेयर जनरेट करें अपने पिक्सल्स को हील करने के लिए, तो यहाँ पे एक दफ़ा देख लेंगे सैम्पल ऑल लेयर्स आपका सेलेक्टेड हो। अगर आपका कोई डिफरेंट सेलेक्टेड होगा, for example current layer selected है, तो फिर ये आपके पिक्सल्स को हील नहीं करेगा, ठीक है। फॉर एग्जांपल मैं यहाँ से सैम्पल लेता हूँ तो ये इन पिक्सल्स को हील नहीं कर रहा बिकॉज आपने एक करंट लेयर को सेलेक्ट किया हुआ है, तो ये सैम्पल भी करंट लेयर से ले रहा है और हील भी करंट लेयर को कर रहा है, तो यहाँ पे तो कोई पिक्सल्स ही नहीं है। तो इसका मतलब है कि sample is equal to no pixels और डेस्टिनेशन पे भी कोई पिक्सल नहीं है जिसको वो फिक्स करे। आ, तो दिस इज़ वाई हम यहाँ पे जाके ऑल लेयर्स सेलेक्ट कर लेते हैं ताकि उसके जो नीचे लेयर्स हैं वो हम सैंपल ले सकें वहाँ से और उसी लेयर के ऊपर उसको हील कर सकें, ठीक है। तो ये एक इंपॉर्टेंट चीज़ अंडरस्टैंड करने के लिए। इसके अलावा अगर हम spot healing brush tool के ऊपर आते हैं तो Healing brush tool में तो हम उसको एक सैंपल असाइन कर रहे थे, आ, लेकिन spot healing के अंदर हम उसको सैम्पल्स असाइन नहीं करेंगे, बल्कि सिंपल अपने ब्रश को यहाँ पे मूव करेंगे और वो ख़ुद से अंडरस्टैंड करेगा कि जो आसपास के पिक्सल्स हैं वो किस तरह के हैं और मैंने किस तरह से उनको फिक्स करना है, ठीक है जी। अगर कुछ इस तरह की चीज़ें हैं जो कि आपकी फ़िक्स नहीं हो रही तो उसके लिए आप Healing brush tool लें, यहाँ से सैंपल लें और उसके बाद उसको रिप्लेस कर दें, यहाँ से सैंपल लें और उसको रिप्लेस कर दें, ठीक है। सैंपल लेके उसको रिप्लेस कर दें। सो डिफरेंट जो टूल्स हैं वो डिफरेंट सिनेरियोज़ में इफ़ेक्टिव हो सकते हैं, तो इट डिपेंड्स और इट डिपेंड्स ऑन यू कि आपका सिनेरियो क्या है और आप करना क्या चाहते हैं। उसके बाद पिक्चर आपको बताएगी कि आपने किस टूल का इस्तेमाल करना है, ठीक है। तो यहाँ पे हम सिर्फ फंक्शनैलिटी को अंडरस्टैंड कर रहे हैं, डिसाइड आपने करना है कि आपके सिनेरियो में कौन सा टूल ज़्यादा इफेक्टिव है। So this is how you can make use of the spot healing brush tool and the healing brush tool. So इसकी प्रैक्टिस ज़रूर कीजिएगा और मुख्तलिफ इमेजेस के ऊपर इसकी प्रैक्टिस करें और देखें कि जो चीज़ आप चाहते हैं वो आपके सामने आपको रिज़ल्ट उसका मिलता है या नहीं मिलता। So see you in the next lesson. Thank you so much.